Hello everyone, welcome back to the Ideal Expert channel. तो प्रीवियस वीडियो में हमने एक्टिविटी register.xml को क्रिएट किए थे। ये जो आपको दिखाई दे रहा है कम्प्लीटली हमने कोड क्रिएट किए थे। तो इस वीडियो में हम login.xml को क्रिएट करने वाले हैं। ओके, तो लॉगिन पेज में हमें क्या करना होता है, ईमेल एंड पासवर्ड he enter करवाना होता है एंड यहाँ पे हम टेक्स्ट व्यू का यूज़ करेंगे। ओके, लॉगिन में तो सबसे पहले तो हमें एक्टिविटी क्रिएट करनी होगी लॉगिन के नेम से। तो इसके लिए आपको पैकेज नेम पे क्लिक करना है, राइट क्लिक करना है, न्यू, एंड यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा एक्टिविटी, एम्प्टी एक्टिविटी, एंड यहाँ से आपको सिलेक्ट कर देना है एक्टिविटी का नेम जो कि रहेगा हमारा लॉगिन। ये होने के बाद आपको फिनिश बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे हम फिनिश बटन पे क्लिक करेंगे तो जो भी हमारी लॉगिन पेज.xml रहेगी वो ओपन हो जाएगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारी एक्टिविटी अभी क्रिएट हो रही है। तो अभी हम क्या करते हैं, एक्टिविटी login.xml में आ जाते हैं एंड ये जो स्प्लिट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ओके, तो जैसे हम स्प्लिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट कंस्ट्रेंट लेआउट आपको शो हो रहा होगा। तो आपको बाय डिफॉल्ट जैसे के वैसे ही रखना है। तो यहाँ से आपको बैकग्राउंड सिलेक्ट करना होगा जो कि हमने रजिस्टर में यूज़ किए थे। तो मैं इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ एंड यहाँ पे आने के बाद एक्टिविटी login.xml में इसको पेस्ट कर देता हूँ। तो आपको बस कंट्रोल we कर देना है। तो जैसे हम पेस्ट करेंगे तो यहाँ पे खुद ब खुद बैकग्राउंड आ जाएगा। ये होने के बाद आपको दो टेक्स्ट भी यूज़ करना होगा, sign in and sign in here के नेम से। तो मैं एक काम कर देता हूँ, दो टेक्स्ट व्यू क्रिएट कर लेता हूँ मैनुअली। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा एंड यहाँ पे आपको सर्च करना होगा टेक्स्ट व्यू। विड्थ आपको दे देनी है इसके रैप कंटेंट एंड आपको हाइट प्रोवाइड कर देना है रैप कंटेंट। ये होने के बाद आपको टेक्स्ट व्यू को आईडी भी डिफाइन कर देनी है जो कि रहेगी टेक्स्ट व्यू के नेम से। तो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ ID @ID, मैं यहाँ पे नेम दे देता हूँ टेक्स्ट व्यू। ओके, ये होने के बाद आपको रैप कंटेंट के नीचे आ जाना है एंड आपको यहाँ पे टेक्स्ट सिलेक्ट कर देना है। जो भी टेक्स्ट व्यू का टेक्स्ट रहेगा तो वो हम टेक्स्ट में क्या प्रोवाइड करेंगे, जैसे वहाँ पे साइन अप था तो यहाँ पे हम प्रोवाइड कर देंगे साइन इन। तो टेक्स्ट सिलेक्ट करना आपको and capital SHIGN sign in. ये होने के बाद अगेन आपको एंटर करना है। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे साइन इन शो हो रहा है, बट यहाँ पे कलर थोड़ा डार्क शो हो रहा है, इसलिए हम टेक्स्ट कलर चेंज कर देंगे। टेक्स्ट कलर में आपको बस व्हाइट कलर प्रोवाइड कर देना है। तो एक काम करते हैं, जो हमने रजिस्टर में कलर यूज़ किए उसी कलर को हम यूज़ करेंगे यहाँ पे। तो मैं साइन अप पे क्लिक करूँगा, टेक्स्ट कलर में कॉपी करूँगा एंड यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे।
तो अभी मैं थोड़ी टेक्स्ट साइज इसकी थोड़ी इंक्रीज कर देता हूँ। टेक्स्ट साइज में हमें आपको प्रोवाइड करना होगा 35 SP। Okay, तो प्रोवाइड कर देता हूँ मैं 35 SP। आपको एंटर करना है। इसके बाद आपको start to start off use करना होगा, क्योंकि यहाँ से आएगा, यहाँ से आएगा एंड टॉप से भी आएगा। ओके, तो इसलिए मैं यूज़ कर लेता हूँ bottom to bottom of, end to end of, start to start off, जैसे हमने यहाँ पे यूज़ किया था। एक काम कर देता हूँ, इसको जैसे कि वैसे कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ वर्टिकल बायस तक एंड यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ कंट्रोल we से। ओके, बस ये जो वर्टिकल बायस रहेगी वो थोड़ी चेंज हो जाएगी। यहाँ पे 0.7 है तो यहाँ पे थोड़ी इंक्रीज होके 19 कर देंगे हम। तो यहाँ पे शो नहीं हो रहा है क्योंकि यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने का है। ओके, तो मे बी कभी कभी ग्रेडल बिल्ड में टाइम लग जाता है, तो हमें वेट करना होगा। तो हम अपना वर्क कंटिन्यू रख देते हैं। तो आपको 0.07 की जगह क्या करना होगा, आपको 19 इम्प्लीमेंट करना होगा, क्योंकि जो ये टेक्स्ट व्यू रहेगा वो काफ़ी नीचे रहेगा। ठीक है, यहाँ पे रहेगा हमारा साइन इन का, तो इसलिए हम 0.19 कर रहे हैं। ओके, ये होने के बाद आपको एंटर करना है एंड यहाँ पे आपको प्रोवाइड करना है टेक्स्ट व्यू। टेक्स्ट व्यू में आपको प्रोवाइड करना है रैप कंटेंट एंड हेड पे आपको प्रोवाइड करना है रैप कंटेंट एंड इसकी आईडी प्रोवाइड करनी है आपको टेक्स्ट व्यू 2। जैसे ये तो टेक्स्ट व्यू हो चुका है तो इसकी आईडी हम प्रोवाइड करेंगे text view 2 @ID text view 2। And यहाँ पे भी आपको टेक्स्ट प्रोवाइड करना होगा। जैसे यहाँ पे साइन इन प्रोवाइड किया तो यहाँ पे हियर के नेम से रहेगा, तो हम प्रोवाइड कर देंगे टेक्स्ट here. Okay, ये होने के बाद आपको इसका text colour and text size, इस एट्रीब्यूट को मैं कॉपी कर देता हूँ। एक काम करेंगे हम, इन सभी को मैं कॉपी कर लेता हूँ टेक्स्ट कलर से। ओके, एंड यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ कंट्रोल we से। तो हमारा टेक्स्ट साइज थोड़ा कम रहेगा, जैसे हमने यहाँ पे एक्टिविटी रजिस्टर में यूज़ किए थे, यहाँ पे हमने यूज़ किए थे 21 SP, same यहाँ पे भी हम इम्प्लीमेंट कर देते हैं 21 SP, 21 SP। Okay, and आपको यूज़ करना होगा यहाँ पे end to end off and start to start off use करना होगा, बट यहाँ पे हमने गलत पेस्ट कर दी। ओके, तो इसलिए मैं सर्च करूँगा यहाँ पे manually start to start off and यहाँ पे हम प्रोवाइड कर देंगे parent and top to bottom off. तो हमें किसके नीचे चाहिए, इस टेक्स्ट व्यू के नीचे, तो इसलिए आपको यहाँ पे सर्च करना होगा। तो यहाँ पे हम एंटर करेंगे एंड सर्च कर देंगे top to bottom off @ID text view।
ये होने के बाद आपको इसको टेक्स्ट व्यू को क्लोज कर देना है। तो जैसे कि आप देख सकते हो अभी हमने दोनों भी टेक्स्ट व्यू को क्लोज कर दिया, बट यहाँ पे एरर शो हो रहा है। तो वो एक काम कर देता हूँ, मैं कंट्रोल सी कर देता हूँ इस टेक्स्ट व्यू को एंड यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ। ओके, तो अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है, बट यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। तो एक काम करेंगे, हम फाइल पे क्लिक करेंगे एंड जो भी हमारा प्रोजेक्ट है उसको क्लोज कर देंगे एंड अगेन हम इसको ओपन करके देखेंगे कि हमारा अभी जो भी जावा XML file रहेगी वो ओपन हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी, हम देखेंगे। तो यहाँ पे लोडिंग प्रोजेक्ट शो हो रहा है, तो अगेन हमें वेट करना होगा प्रोजेक्ट लोड होने तक। तो अभी भी यहाँ पे शो नहीं हो रहा है, तो हम यहाँ पे एरर पे क्लिक करके देखते हैं एंड आप देख सकते हो यहाँ पे शो हो रहा है रेंडर प्रॉब्लम। तो एक काम करते हैं, इसको हम इसको जैसे कि वैसे ही रहने देंगे। ओके, तो अभी शो नहीं हो रहा है तो हम इसमें कुछ भी नहीं कर सकते हैं, मे बी ये रेंडरिंग की प्रॉब्लम है, मीन्स Android Studio का प्रॉब्लम है। तो अभी हम अपना वर्क करते रहते हैं। ओके, तो ये तो हुआ हमारा साइन इन एंड here के नेम से। मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे यहाँ पे हमने साइन अप here का पेज क्रिएट किया था, तो वैसे हमने साइन इन here का एक्टिविटी लॉगिन.xml में क्रिएट किया। तो अभी आपको क्या करना होगा, एक ईमेल एंड पासवर्ड के नेम से एक दो एडिट टेक्स्ट यूज करना होगा। ओके, ये होने के बाद आपको लॉगिन के नेम से एक बटन क्रिएट करना होगा। तो मैं जल्दी से दो टेक्स्ट व्यू ले लेता हूँ ईमेल एंड पासवर्ड के नेम से। तो यहाँ पे हम एक्टिविटी रजिस्टर.xml से जैसे कि वैसे कॉपी कर लेंगे। तो ईमेल इसको हम कॉपी कर लेते हैं कंट्रोल सी से एंड ये होने के बाद एक्टिविटी लॉगिन.xml में हम पेस्ट कर देंगे। ओके, तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया, बट यहाँ पे एरर शो हो रहा है क्योंकि यहाँ पे फुल नेम से कोई भी आईडी डिफाइन नहीं है। तो यहाँ पे हमें वर्टिकल बायस का भी यूज़ करना होगा। तो एक काम कर देता हूँ, इन दोनों को भी मैं रिमूव कर देता हूँ। टेक्स्ट कलर हिंट के बाद हम खुद से मैनुअली डिफाइन कर देंगे। ओके, तो आपको यहाँ पे यूज़ करना होगा बॉटम टू बॉटम ऑफ। यहाँ पे आपको प्रोवाइड करना है पेरेंट एंड सेम आपको यूज़ करना होगा एंड टू एंड ऑफ। यहाँ पे आपको प्रोवाइड करना होगा पेरेंट एंड इसके बाद अगेन आपको यूज़ करना होगा स्टार्ट टू स्टार्ट ऑफ।
यहाँ पे भी हम प्रोवाइड कर देंगे पेरेंट। ओके, ये होने के बाद हम यूज़ करेंगे टॉप टू बॉटम ऑफ। तो टॉप टू बॉटम ऑफ में यूज़ करेंगे हम @ID text view 2, means किसके नीचे चाहिए, तो ये जो टेक्स्ट व्यू है जैसे हमने फुल नेम को इसके नीचे पेस्ट किया था। ओके, तो सेम हम इसके नीचे हम इसको एंटर करवा लेंगे टेक्स्ट व्यू 2 के नीचे। ओके, एंड यहाँ पे आपको लास्ट फाइनल डिफाइन करना है वर्टिकल बायस। तो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ वर्टिकल बायस, इसको आपको डिफाइन करना होगा 0.19। ओके, तो 0.19 हमने क्यों डिफाइन किया, रजिस्टर में हमने थोड़ा कम किया था क्योंकि ये जो फुल नेम है वो काफ़ी पास में था, ठीक है, बट ये काफ़ी दूर में रहेगा, इसलिए हमने क्या प्रोवाइड किया 0.19। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे साइन अप here यहाँ पे शो हो रहा होगा आपको। तो I think rendering में प्रॉब्लम है तो इसमें हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं। तो अभी एक काम करते हैं, हम एडिट टेक्स्ट पासवर्ड के नेम से क्रिएट करते हैं। तो एक्टिविटी रजिस्टर में आपको आना है एंड ये जो पासवर्ड है इसको कॉपी करना है। मैं इसको कॉपी कर देता हूँ कंट्रोल सी से, एक्टिविटी लॉगिन में चले जाते हैं एंड इसके नीचे हम पेस्ट कर देंगे। ओके, तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे हमने इसको पेस्ट कर दिया है, बट हमें क्या करना होगा, इसको चेंज करना होगा ईमेल को, ठीक है। तो वैसे तो I think इसको चेंज करने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये ईमेल के नीचे ही रहेगा, बॉटम टू बॉटम ऑफ इसके नीचे रहेगा, ईमेल के नीचे हमारा पासवर्ड रहेगा। तो एक काम कर देते हैं, इसको कम्प्लीटली हम जैसे के वैसे ही रहने देते हैं। तो अभी हमें एक बटन क्रिएट करना होगा, जैसे हमने यहाँ पे एक बटन किए, सेम यहाँ आपको एक्टिविटी लॉगिन के लिए क्रिएट करना होगा। तो एक काम कर देता हूँ, इसको कॉपी कर देता हूँ जैसे कि वैसे। तो रजिस्टर में आ जाएंगे एंड इस बटन को हम कॉपी कर लेंगे कंट्रोल सी से। एक्टिविटी लॉगिन .xml में आना होगा आपको एंड इसके नीचे आपको पेस्ट करना होगा। तो कंट्रोल we कर देता हूँ मैं एंड यहाँ पे हमारी बटन आ जाएगी। तो आपको रजिस्टर बटन की जगह इसकी आईडी क्या डिफाइन करना होगा, लॉगिन बटन। तो यहाँ पे आपको लिखना होगा लॉगिन बटन। तो एक काम कर देता हूँ मैं, विड्थ को चेंज ही कर लेता हूँ, मैच पेरेंट कर देता हूँ। ऐसे 0 dp and match parent same होता है, बट इसको मैं चेंज कर देता हूँ। ओके, ये होने के बाद आपको सेम जैसे कि वैसे ही इम्प्लीमेंट करके रखना है। इसको आपको end to end off and start to start off, but यहाँ पे इसकी आईडी चेंज हो जाएगी। ये किसके नीचे चाहिए, तो पासवर्ड के नीचे। तो मैं यहाँ पे यूज़ कर लेता हूँ top to bottom of password, PAASWORD।
तो I think यहाँ पे शो हो रही है। तो अभी हमारा बटन का भी वर्क हो चुका है कम्प्लीटली। अभी हमें एक टेक्स्ट व्यू क्रिएट करना होगा। जैसे हमने यहाँ पे एक टेक्स्ट व्यू क्रिएट किया एंड प्रोग्रेस बार क्रिएट किया, सेम आपको यहाँ लॉगिन के लिए भी क्रिएट करना होगा। तो एक काम कर लेते हैं, हम इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर लेंगे एंड लॉगिन में चले जाएंगे एंड इसमें पेस्ट कर देंगे इस टेक्स्ट व्यू को। ओके, तो सबसे पहले तो इसको हमें कुछ चेंज करना होगा। तो ऑलरेडी अकाउंट तो यहाँ पे नहीं रख सकते हम, तो यहाँ पे हम लिख देंगे new account, new account sign up here, login here नहीं रहेगा, यहाँ पे साइन अप here. ये होने के बाद आपको क्या चेंज करना है, लॉगिन बटन। यहाँ पे तो रजिस्टर बटन था पिछले इसमें, बट यहाँ पे चेंज करना होगा आपको लॉगिन बटन, क्योंकि इसके नीचे चाहिए। ओके, तो मैं इसको डिफाइन कर देता हूँ लॉगिन बटन के नेम से। अभी फाइनल कंप्लीट अभी हमारा हो चुका है, बस एक प्रोग्रेस बार अभी रिमेनिंग है। तो एक काम करते हैं, इसको प्रोग्रेस बार को कॉपी करेंगे कंट्रोल सी से एंड एक्टिविटी लॉगिन.xml में आ जाते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्लूप्रिंट में शो हो रहा है। यहाँ पे हमारा टेक्स्ट व्यू रहेगा, एक ईमेल पासवर्ड रहेगा एंड एक बटन रहेगा। ओके, एंड एक टेक्स्ट व्यू के नीचे क्या रहेगा, लास्ट फाइनल प्रोग्रेस बार। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रोग्रेस बार शो हो रहा है। तो इसकी विड्थ एंड हाइट सेम जैसे कि वैसी रखनी है, विजिबिलिटी भी इनविजिबल करेंगे, बस इसका वर्टिकल बायस थोड़ा इंक्रीज कर देंगे क्योंकि ये नीचे से थोड़ा ज़्यादा रहेगा। तो वर्टिकल बायस में कितना कर दूंगा, 0.39 इतना आपको कर देना है। ओके, तो 0.39। तो अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। Activity login.xml and activity register.xml का फ्रंट एंड कम्प्लीटली पार्ट हो चुका है। तो अभी हम नेक्स्ट वीडियो में क्या देखने वाले हैं, ये जो register.xml है एंड login.xml है, इसका बैक एंड पार्ट हम देखेंगे। ओके, तो मिलता है अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।